बिग स्क्रीन में आपका स्वाधत है और आज हम बात कर रहे हैं साउथ फिल्म आदाकारा काजल अगरवाल की काजल अपनी खुबसूरती से करोड़ों दिलों के पर राज करती हैं बीते साल ही काजल अगरवाल ने अपने लॉंग टाइम बॉइफरेंड गौतम किचिलू से शादी रचाई थी ये इंडस्टी की सबसे चर्चित शादी थी काजल अगरवाल ने साउथ चिनेमा में लंबे वक्त तर राज किया है अब जाकर उन्होंने अपना घर बसा लिया है लेकिन क्या आप जानते हैं कि शादी से पहले अधाकारा एक नामी फिल्म स्टार संग लिव इन लेशन्चिप में थी इन रिपोर्ट्स पर खुद एक्ट्रेस के एक बयान ने सलसनी मचा दी थी आईए देखते हैं इस पर एक रिपोर्ट साउथ फिल्म आदाकारा काजल अगरवाल अपनी खुबसूर्टी से करोडों लोगों के गिलों पर राज करती है 23 साली काजल अगरवाल ने अपनी लॉंग टाइम बाल से गौतम किचलू के साथ शादी रचाई थी ये इंडेस्टी की सब्सक्र चर्चित शादी थी काजल अगरवाल ने साउथ सिनेमा में लंबे वक्त तक राजगर आखिरकार अपना घर बसाया है मगर क्या आप जानते हैं कि शादी से पहले अदाकारा एक नामी फिल्मस्टार संग लिव इंडेशिंग फीट में थी इन डिपोर्ट्स पर खुद एक्टरस के एक बयान ने संसनी मचा दी थी साहुथ फिल्म अदाकारा काजल अगरवाल अपनी एक्टिंग खुब सूर्थी की वज़े से लाखो लोगों की फेबरेट थी जाहिर है कि ऐसे में उनका नाम किसी एक्टर के साथ ना जुड़े ऐसा होना काफी मुश्किल है मीडिया डिपोर्ट्स के मुताबिक काजल अगरवाल तेलगू फिल्म स्टार राम पोथी नेनी को डेट कर रही थी इन दोनों की अफेर की चर्चाएं खूब आम रहती थी इतना गी नहीं डिपोर्स की मायने तो काजल अगरवाल तेलगू फिल्म स्टार राम पोथिनेनी संग लिव इन डिलेशन कीप में भी रही थी बता दें कि काजल अगरवाल और राम पोथिनेनी ने फिल्म गडेश में साथ काम किया था जिसके बाद ही इनके live in और affair की खबरों को हवा मिलने लगी एक interview के दोरान काजल अगरवाल ने राम पोथी नेली संग अफेर की खबरों पर रेक्शन देकर हर किसी को चौका दिया था एक्टरस ने राम पोथी नेली संग live in के सवाल पर रेक्ट पर कहा था ये सही में एक कॉमेडी है, मैं उनसे अपचारिक तोर पर कभी मिली भी नहीं हूँ काजल अगरवाल ने अपने अफेर्स के बारे में बात करते हुए कहा था कि उन्हें दो लोगों से प्यार हुआ था जिनके साथ वो गंभीर रिष्टों में थी, लेकिन दोनों रिष्टों का अंत बुरा हुआ काजल अगरवाल ने खुलासा कर बताया, मेरे जीवन में दो गंभीर रिष्टे रहे हैं एक एक्टरस बनने से पहले और एक इंडरस्टी के बाहर के सक्स के साथ मेरा पिछला रिष्टा नहीं चल पाया, क्योंकि आपको अपने रिष्टे को कुछ समय देने और अपने लवर के करीब रहने की जरुत रहती है ये मेरे साथ संभव नहीं था, क्योंकि मेरे पास वक्त थी नहीं था अब फेर की सारी खबरों को जूट बताते हैं काजल अगरवाल ने 23 साल करोना वाइरस लॉकडाउन के तिनों में अपने मुंबई इस्तित घर पर बिज्लेसमेन गौतम की चलूशंग शादी रचाली थी तो गाईस क्या कहना है आपको काजल अगरवाल के इस रिलेशन्शिप पर प्लीज हमें कमेंट बॉक्स में बताएं और अगर आपको हमानी वीडियो पसंद आती है तो हमारी इस वीडियो को लाइक कमेंट शियर जरूर कीजिए और सार्थ हिसान सब्स्क्राइब करना ना बूले और देखते रहे ये बिग स्क्रीम